हाय फ्रेंड्स, अगर आप मेरी तरह Zerodha Coin को कई सालों से यूज़ कर रहे हैं तो आपने रियलाइज़ हो किया होगा कि ऑफ लेट जो पेमेंट हमारे फंड बैलेंस से डिडक्ट होके एस I Ps execute हो जानी चाहिए थी, वो अब हो रही है फेल। सो अगर मैं मेरे इन्वेस्टमेंट्स में जाऊँ तो इन्वेस्टमेंट्स में आप देखेंगे मेरे जो एस I Ps है, कुछ एस I Ps मेरे यहाँ पे ओपन है और ये एस I Ps के अगर मैं ऑर्डर्स देखूँ तो यहाँ पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स जो है वो फेल हो रहे हैं, रिजेक्ट हो रहे हैं। उन्हें मैं अगर क्लिक करूँ तो वो लिखते हैं पेमेंट नॉट रिसीव्ड, लेकिन मेरे Zerodha अकाउंट में तो फंड्स मैंने डाले हुए थे। तो हुआ ऐसा है कि अब रेगुलेशन जो है चेंज हो गया है और इस चेंज रेगुलेशन को समझने के बाद, इम्प्लीमेंट करने के बाद आपका थोड़ा सा सिस्टम चेंज होगा पेमेंट्स का, और फिर आप देखेंगे आपके पेमेंट्स इस तरह चालू हो जाएंगे जैसे मेरे भी हो गए हैं। सो यहाँ पर अब हुआ यह है कि आपके जो डीमैट अकाउंट में फंड्स है Zerodha के पास, जिससे आप इक्विटी के अपने ट्रांजैक्शंस करते हैं, उस फंड को अभी म्यूचुअल फंड के लिए यूज़ नहीं किया जा सकता है। वहाँ से ऑटोमेटिकली डेबिट होकर आपका एसआईपी जो है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा। अब आपको क्या करना होगा, अब, अब आपको अपने बैंक से एक मैंडेट देना होगा जिससे पेमेंट ऑटोमेटिकली आपके बैंक से डिडक्ट हो जाएगा। सो ये मैंडेट कैसे देते हैं, बड़ा ही सिंपल है। आपके कॉइन ऐप के अंदर आप अकाउंट में जाइए। अकाउंट में आने के बाद पेमेंट्स का ये जो टैब है आपको वो देखना है। अगर ये टैब आपको नहीं दिख रहा है तो आप अपना ऐप जो है लेटेस्ट वर्जन पर अभी अपडेट कीजिए प्ले स्टोर में जाकर, और आपको दिखने लगेगा पेमेंट्स। पेमेंट्स में पेंडिंग पेमेंट्स आप देखकर मैनुअली उनका पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन हमें इंटरेस्ट है मैंडेट्स में। ये जो मैंडेट्स है यहाँ पर आप ऑटो डेबिट के मैंडेट्स लगा सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंडेट्स को क्लिक करने के बाद ये कह रहा है you don't have any mandate. So हम नीचे जो है न्यू मैंडेट पर क्लिक करके मैंडेट को सेट करेंगे। तो अब हमने मैंडेट सेट करने के लिए ये क्लिक किया है। हमारा जो है एक बैंक अकाउंट ऑलरेडी जो Zerodha अकाउंट में था उसी के लिए हम मैंडेट दे रहे हैं। यहाँ एक्सेप्ट क्लिक करके हमें कंटिन्यू करना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कोटक बैंक का ये अकाउंट है, तो कोटक के नेट बैंकिंग में हम लॉगिन करेंगे और मैंडेट देंगे। सो चलिए एक्सेप्ट टर्म्स करते हैं और फिर कंटिन्यू के इस बटन को हम प्रेस कर देते हैं। तो यहाँ पर ये जो हमें एरर दिख रहा है एंड्रॉयड का, थर्ड पार्टी कुकीज़ डिसेबल्ड का ये जो एरर है, इसे सॉल्व करने के लिए आपको अपने ब्राउज़र के जो है तीन डॉट्स को क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स के अंदर जो है आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद साइट सेटिंग्स का ऑप्शन ढूंढना है। साइट सेटिंग के अंदर जो है कुकीज़ में देखिए एक्सेप्ट थर्ड पार्टी लिखा हुआ है, तो ये जो कुकीज़ वाला है टैब, इसे क्लिक कीजिए और यहाँ पे अलाउ कुकीज़ को जो है क्लिक कीजिए। सो अलाउ कुकीज़ को हम क्लिक कर देते हैं तो अब थर्ड पार्टी कुकीज़ अलाउड है, तो ये जो ट्रांजैक्शन है वो हो जाएगा। तो इसे हम जो है कैंसिल करके वापस ट्राई करेंगे कॉइन के अंदर। दोबारा कॉइन में आके हम न्यू मैंडेट क्लिक करेंगे, फिर से कंटिन्यू दबाएंगे और इस बार मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये चल जाएगा क्योंकि कुकीज़ हमने इनेबल किया है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपका बैंक अकाउंट, अकाउंट नंबर, नाम, अकाउंट टाइप, अनटिल कैंसल्ड ये आपसे ले रहा है मैंडेट और अप टू वन लाख रुपीज़ जो है एक बार में ये डिडक्ट कर सकता है। लेकिन ये मैं सेफ मानता हूँ क्योंकि ये आपके म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए ही डेबिट करेगा। अब जो है नेट बैंकिंग को यूज़ करके मैं ये वेरिफिकेशन करने वाला हूँ। डेबिट कार्ड को यूज़ करके भी एक ऑप्शन होता है, तो हम नेट बैंकिंग क्लिक कर रहे हैं, टिक बॉक्स दबा रहे हैं और अब इस सबमिट बटन को दबाएंगे। इस स्क्रीन पर दोस्त हम हमारे कोटक बैंक में लॉगिन करेंगे कस्टमर आईडी और नेट बैंकिंग के पासवर्ड को यूज़ करके। अगर आपको आपके बैंक का नेट बैंकिंग आईडी पासवर्ड नहीं पता है तो मैं आपको एक अच्छे चैनल का लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर आप जो है नेट बैंकिंग कैसे यूज़ करते हैं सीख सकते हैं। और यहाँ पर जो है ये कैप्चा भी जो है two sixty three plus three, two sixty six मुझे इस बॉक्स में एंटर करना होगा। तो ये लॉगिन करके दूसरी तरफ मैं आपको मिलता हूँ। नेट बैंकिंग में लॉगिन करने के बाद देखिए म्यूचुअल फंड पेमेंट के कैटेगरी में ये जो है मांगा जा रहा है। इंडिया क्लियरिंग कॉप जो है वो क्लियरिंग हाउस है, तो ठीक है। मैक्स अमाउंट एक लाख रुपए है। फ्रीक्वेंसी एड हॉक है। एड हॉक का मतलब जब भी आपका एस आई पी ड्यू होगा, क्योंकि आप अलग अलग एस आई पी के ड्यू डेट कॉइन में सेट करते रहेंगे। फर्स्ट कलेक्शन जो है आज के डेट पे ही हो सकता है, फाइनल कलेक्शन का कोई डेट नहीं है। यहाँ पर ओके क्लिक करके कंफर्म हमें दबाना है, तो हम ओके टिक मार्क करके कंफर्म दबा देते हैं। अब मेरा मानना है कि मैंडेट जो है कॉइन के इंटरफेस में मुझे दिखने लग जाएगा। ये एक कंफर्मेशन स्क्रीन आया है जो आपको ब्लर्ड दिखेगा, लेकिन यहाँ पर यह कंफर्मेशन स्क्रीन मुझे दिख रहा है। और ये देखिए डी जी आई ओ का भी स्क्रीन आ गया था कि सक्सेसफुली मैंडेट हो गया। और यहाँ पर देखिए ई मैंडेट सबमिट हो गया है और बहत्तर घंटे में जो है ये मैंडेट चालू हो जाएगा। तो मुबारक हो, अब आपके जो म्यूचुअल फंड्स हैं उनका पेमेंट ऑटोमेटिकली हो सकता है। यहाँ पर अगर कॉइन के स्क्रीन पर भी वापस आ जाएंगे तो प्रोसेसिंग दिखा रहा है मैंडेट्स के अंदर। अभी ये एक जो मेरा कोटक का मैंडेट मैंने दिया है वो प्रोसेसिंग में है। तो जैसे ही वो हो जाएगा कंफर्मेशन, मैं आपको नीचे कमेंट्स में कंफर्म कर दूंगा कि हो गया। आपको कोई और सवाल हो तो कमेंट्स में मुझे पूछेगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you, bye.